Hello dear, welcome back. Episode 4 के part 2 की स्टार्टिंग होती है। फर्स्ट सीन में दिखाते हैं जहाँ रेन अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट कर रहा होता है स्काई के साथ स्काई के घर। रेन काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है, सब काफ़ी मेहनत कर रहे होते हैं अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं रेन के कॉलेज का, जहाँ स्काई बोलता है फाइनली हमने अपना वर्क सबमिट कर ही लिया, मुझे तो काफ़ी नींद आ रही है। स्काई कहता है रेन से, रेन तुम ठीक तो हो ना, क्या तुम मेरे रूम में जाकर सोना चाहते हो? रेन कहता है thank you, पर मैं अभी सोना नहीं चाहता। वहाँ पर रेन का पे वेट कर रही होती है। पे कहती है रेन से, तुमने अपना वर्क सबमिट कर लिया है तो क्या अब हम साथ में लंच करने चलें? यहाँ पर पे रेन से लंच के लिए पूछती है, पर रेन को तो जाना होता है पायु से मिलने। फिर नेक्स्ट दिन दिखाते हैं जहाँ रेन होता है पायु के घर। रेन वहाँ पर सोया होता है, तभी वहाँ पर पायु आता है। पायु रेन का प्रोजेक्ट देखता है और चेक करता है और रेन के लिए पेपर पर टिप्स लिखता है और रेन को मोटिवेट करने के लिए पायु रेन के प्रोजेक्ट पर लिखता है ग्रेट जॉब। और फिर पायु फिर पायु रेन के पास जाता है। पायु कहता है रेन से ग्रेट जॉब स्मार्ट बॉय। और फिर पायु रेन के लिप्स को टच करता है। पायु कहता है तुम मुझे सेड्यूस कर रहे हो। रेन सोया ही होता है। आगे पायु कहता है कि तुम मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो और पायु रेन की बेली को टच करता है और कहता है तो सीरियसली तुम अभी नहीं जगोगे। फिर इतना कहने के बाद पायु रेन की बेली पर हिट करता है और रेन चौंक कर उठ जाता है। रेन कहता है तुमने मुझे हिट क्यों किया? इस पर पायु कहता है तुम मुझे अपनी बेली दिखाकर सेड्यूस अपनी तरफ कर रहे थे, तुम मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे थे। इस पर रेन कहता है मैं तुम्हें सेड्यूस नहीं कर रहा था, स्लीप असल्टर, इनका मतलब स्लीप अटैकर। इस पर पायो कहता है स्लीप अटैकर तो तुम्हें कैसे पता कि मैं कुछ कर रहा था, तो तुम कब से जग रहे थे, बताओ तुम कब से जगे हो, तुम सोए नहीं थे? इस पर रेन कहता है जब तुमने मेरे गाल को टच किया था मैं तभी जग गया था। इस पर पायो कहता है इसका मतलब उसके पहले तुम सोए थे, तुम जानना चाहते हो जब तुम सोए थे तब मैंने तुम्हें क्या कहा था? रेन कहता है मैं क्यों जानना चाहूँगा। पायो कहता है क्योंकि मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ। पायो कहता है रेन के करीब जाकर मैंने कहा था। रेन कहता है तुमने क्या कहा था? और इतना कहकर पायो रेन को किस करने जाता है, पर तभी वहाँ पर सिपाही आ जाता है। सिपाही को देख रेन काफ़ी एम्बैरेसिंग फील करता है। सिपाही बोलता है लगता है मैंने डिस्टर्ब कर दिया, डोंट माइंड, मैं डोर क्लोज करके यहाँ से चला जाता हूँ। और इतना कहने के बाद सिपाही वहाँ से हंसते हुए चला जाता है। जाते समय सिपाही कहता है 3 2 1 एंड कंटिन्यू।
और सिपाही वहाँ से चला जाता है। फिर पायु कहता है रेन से चलो कंटिन्यू करते हैं। रेन कहता है डमी पीछे जाओ, लेकिन पायु रेन को किस करने जाता है। पायु रेन को किस करता है और तभी फिर से वहाँ पर सिपाही आता है और कहता है मैं तो बताना भूल ही गया कि तुम्हारे लिए कॉल आया था, मैंने उन्हें बोला है कि तुम उन्हें कॉल बैक करोगे, एनीवे तुम दोनों डोर लॉक करना मत भूलना। और इतना कहकर वहाँ से हंसते हुए सिपाही चला जाता है और पायु फिर से स्माइल देने लगता है, लेकिन रेन काफ़ी एम्बैरेसिंग फील करता है। रेन का मूड तो खराब ही हो जाता है। पायु कहता है रेन से मैं बस तुमसे यही कहना चाहता हूँ कि ग्रेट जॉब स्मार्ट बॉय। पायु के मुंह से ग्रेट जॉब स्मार्ट बॉय सुनकर रेन काफ़ी खुश होता है। आगे पायु कहता है तुम वापस सो सकते हो, मैं तुम्हें आज आराम करने देता हूँ। और इतना कहकर पायु वहाँ से चला जाता है। रेन की रेन पायु की तारीफ सुन काफ़ी खुश होता है। फिर रेन अपना प्रोजेक्ट देखता है जिस पर पायु ने लिखा होता है ग्रेट जॉब, और ये पढ़कर रेन काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं रेन के घर का, जहाँ रेन अपने बाकी के प्रोजेक्ट को काम को पूरा कर रहा होता है। रेन खुद से कहता है प्रेजेंटेशन, बोर्ड चेक, मैंने तो सब चेक कर लिया और मैंने तो डेडलाइन के दो दिन पहले ही अपना प्रोजेक्ट पूरा कर लिया, ये तो मेरे कल, ये तो चमत्कार हो गया। रेन काफ़ी खुश हो जाता है। फिर कहता है रेन वेट, मैं फिर से सोच लेता हूँ, मुझे कितने असाइनमेंट करने थे, मुझे कितने किताबें पढ़नी थी, अरे मैंने तो सब कुछ कर लिया। और इतना कहने के बाद रेन बेड पर चला जाता है सोने। रेन बेड पर जाता है पर तभी उसे पायु की याद आती है और फिर रेन निकलता है पायु से मिलने और रेन जाता है पायु के घर। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहाँ रेन पायु के घर पहुंच जाता है। रेन खुद से कहता है क्या तुम इस समय सोना नहीं चाहते थे? रेन खुद से क्वेश्चन पूछने लगता है कि सीरियसली क्या मैं इस समय सो नहीं सकता था? और तभी वहाँ पर सिपाही आता है। सिपाही रेन से कहता है हे रेन बॉय। रेन कहता है हे पी सफाई, पायु कहाँ है? सिपाही कहता है तुम यहाँ पायु से मिलने आए हो, चलो जब तुम यहाँ आए गए हो तो मैं तुम्हें किसी अच्छी जगह लेकर चलता हूँ। और सिपाही रेन को वहाँ से पायु के वर्क प्लेस पर लेके जाता है। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहाँ पायु अपना काम कर रहा होता है और वहाँ पर सफाई और रेन भी पहुँचते हैं। सिपाही कहता है रेन से हम इस समय काफ़ी ज़्यादा बिजी हैं क्योंकि नेक्स्ट मंथ रेस है, उसी की हम तैयारी कर रहे हैं। और स्पेशली वो देखो, सिपाही पायु को दिखाता है और कहता है वो देखो वो तो काफ़ी ज़्यादा बिजी है। आगे सिपाही कहता है मैं इस गैरेज का पब्लिकली चलाता हूँ और पायु इन सब के पीछे का काम संभालता है। पायु कभी भी अपने फुल टाइम जॉब को नहीं छोड़ता, चाहे वो कितना भी ज़्यादा थका क्यों ना हो। पायु काफ़ी ज़्यादा ज़िद्दी है। रेन पायु के बारे में जानकर काफ़ी खुश होता है। सफाई कहता है जब पायु स्टूडेंट था तब भी वो कार की मॉडिफिकेशन करता था, चाहे वो कितना भी ज़्यादा बिजी हो।
सिपाही रेन से पायु की बात करता है, तभी पायु रेन को वहाँ देखता है। पायु आता है और रेन से पूछता है, क्या तुमने अपना असाइनमेंट पूरा कर लिया? सिपाही कहता है, हे भगवान, क्या तुम अब भी ऑनेस्ट नहीं बन सकते और ये नहीं बोल सकते कि तुम काफ़ी ज़्यादा खुश हो? सिपाही का मतलब कि तुम ये नहीं बोल सकते कि तुम रेन को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो। इस पर पायु कहता है रेन से, बताओ तुमने अपना सब काम पूरा किया कि नहीं? सिपाही कहता है, मैं रेन को सुपर बाइक कैसे चलाते हैं वो सिखाने लेकर जा रहा हूँ। रेन शौक होकर सिपाही को देखने लगता है। सिपाही कहता है रेन से, क्या तुम बाइक चलाना जानते हो? रेन नाम में सिर हिलाता है। फिर सिपाही रेन के कंधे पर हाथ रखता है और कहता है, देन मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि बाइक कैसे चलाते हैं, ओके? ये देख पायु रेन के कंधे से सिपाही का हाथ हटाता है और कहता है, तुम जाओ, तुम जाके अपना काम करो। पायु थोड़ा जेलस फील दिखाई देता है और फिर आगे पायु कहता है, और बात रही इसकी तो इसे मुझ पर छोड़ दो। पायु रेन को पकड़ता है और कहता है ओके। और ये सुनने के बाद सिपाही वहाँ से स्माइल देकर वहाँ से चला जाता है। रेन कहता है पायु से, मैंने अपना काम खत्म कर लिया। पायु कहता है, क्या तुमने नींद ली, क्या तुम सोए? रेन कहता है यस। पायु पायु समझ जाता है कि रेन झूठ बोल रहा है, रेन ने अपनी नींद पूरी नहीं की है। फिर पायु कहता है रेन से, मेरे पास आज ज़्यादा समय नहीं है, तो क्या मैं तुम्हें किसी और दिन बाइक सिखा सकता हूँ? मैं आज काफ़ी बिजी हूँ। रेन कहता है इट्स ओके, तुम अपना काम वापस जाकर कर सकते हो। ये मेरी गलती है कि मैं बिना बताए ही तुम्हें यहाँ मिलने चला आया। तुम काफ़ी बिजी हो, मुझे अब घर जाना चाहिए, बाय। और इतना कहकर रेन वहाँ से जाने लगता है। तभी पायु रेन का हाथ पकड़ता है और रेन को कहता है, रुको, तुम क्या तुम मेरा वेट कर सकते हो जब तक मैं अपना काम फिनिश नहीं कर लेता? फिर मैं जल्दी से अपना काम खत्म कर लेता हूँ और मैं तुम्हें डिनर पर लेकर चलता हूँ। ये सुनकर रेन काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। रेन कहता है, मैं वेट कर सकता हूँ, मैं किसी भी जल्दबाजी में नहीं हूँ, तुम जाओ और तुम अभी अपना काम पूरा करो। और रेन पायु को भेजने लगता है। पायु रुकता है और कहता है, मुझसे यहाँ मिलने के लिए तुमने अपनी नींद छोड़ दी, तो क्या मैं अपना काम जल्दी ख़त्म करके तुम्हारे साथ अपना टाइम स्पेंड नहीं कर सकता? इस पर रेन कहता है, मैंने अपनी स्लीप नींद नहीं छोड़ी है। ये सुनकर पायु रेन को एक लवली सी किस देता है और यहाँ पर इनका एक क्यूट किसिंग सीन दिखाते हैं। पायु कहता है रेन से थैंक यू। आगे पायु कहता है, मैं किसी को तुम्हारे लिए बेड प्रिपेयर करने के लिए कहता हूँ ताकि तुम एक झपकी ले सको, तुम नैप ले सको। मैं तुम्हें अपना काम खत्म होने के बाद जगा दूंगा। और इतना कहने के बाद पायु वहाँ से चला जाता है और रेन काफ़ी हैप्पी होता है। जब भी पायु रेन की हेड को टच करता है, रेन काफ़ी खुश हो जाता है और वो अपने हेड को टच करने लगता है।
नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहाँ पर स्काई अपना प्रोजेक्ट का प्रेजेंटेशन कर रहा होता है अपने टीचर के सामने और फिर रेन भी जाता है अपना प्रोजेक्ट टीचर के सामने प्रेजेंट करने। रेन कहता है मेरा प्रोजेक्ट इंस्पायर है। इतना कहने के बाद रेन रुक जाता है। रेन थोड़ा नर्वस हो जाता है और फिर रेन पायु को याद करता है। रेन पायु के विश को याद करता है और पायु के किसिंग को याद करता है और फिर रेन की नर्वसनेस ख़त्म हो जाती है और रेन अपना प्रेजेंटेशन देता है और फाइनली रेन का प्रोजेक्ट यहाँ पर अप्रूव हो जाता है। टीचर कहते हैं तुम्हें देखकर तो लगता है तुमने अब काफ़ी ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग गेन की है। यहाँ पर टीचर रेन की तारीफ़ करते हैं और रेन काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। फाइनली उसका सारा काम सबमिट हो जाता है और उसका प्रोजेक्ट अप्रूव हो जाता है। वहाँ दूसरी तरफ पायु अपने ऑफिस में अपना काम कर रहा होता है। तभी पायु का दोस्त आता है। वो कहता है पायु से कि आज मैं काफ़ी बिजी हूँ, तो क्या तुम मेरी जगह मेरी मीटिंग में चले जाओगे? पायु यस कहता है और पायु वहाँ से चला जाता है अपने मीटिंग में। और नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहाँ पर रिन बारिश में पायु का वेट कर रहा होता है। रिन को काफ़ी ठंड लग रही होती है और वो बारिश में रिन का वेट रेन पायु का भीगते हुए वेट करता है और तभी वहाँ पर पायु आता है। पायु रेन को बारिश में भीगता देख भागते हुए उसके पास आता है और कहता है रेन तुम बाहर इतनी बारिश में क्या कर रहे थे? रेन कहता है तुम आ गए, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। पायु रेन को बारिश में भीगता देख काफ़ी परेशान होता है। पायु कहता है तुम बाहर इतनी बारिश में क्या कर रहे हो? तुम क्या चाहते हो तुम्हें कोल्ड हो जाए? क्या मैंने तुम्हें नहीं बताया था कि मैं नहीं चाहता कि तुम बीमार पड़ो? मैंने तुम्हें कहा था तुम बीमार नहीं पड़ सकते। रेन पायु को पकड़ता है और कहता है मुझे सुनो पी पायु, तुमने मुझे कहा था कि मैं खुद को रिस्पॉन्सिबल प्रूव करूं। मुझे नहीं पता कि ये सब कैसे करते हैं, पर मैंने अपना जो भी किया है बेस्ट किया है। आज टीचर ने मेरी तारीफ़ भी की है। तो मैं चाहता था कि मैं सबसे पहले ये बात तुम्हें बताऊं, तुम सबसे पहले ये बात जानो। क्या मैंने अच्छा किया है? क्या तुम्हारे हिसाब से अब मैं तुम्हारे साइड खड़ा रह सकता हूँ? रेन का मतलब क्या मैं अब तुम्हारे साथ रह सकता हूँ? पायु बस रेन की बातें सुनता है। पायु बस रेन को ही देखने लगता है और फिर पायु रेन को घर के अंदर लेकर जाता है। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहां पायु रेन के साथ बाथटब में होता है, जहां पर पायु रेन को किस कर रहा होता है। यहाँ पर रेन और पायु का एक किसिंग सीन दिखाते हैं। फिर पायु कहता है रेन से, नॉटी बॉय तुम हमेशा मेरे दिल में हलचल करते रहते हो। रेन कहता है क्या तुम्हें नहीं नहाना, क्या तुम नहाना नहीं चाहते, मुझे जाने दो। पायु कहता है अभी हम यहाँ यही तो कर रहे हैं क्योंकि किसी की बॉडी बारिश में भीगने की वजह से ठंडी हो चुकी है। पायु रेन को कहता है।
इस पर रेन कहता है, मैं तुम्हारा वेट कर रहा था, अब तुम जाओ, मुझे नहाने दो। रेन कहता है, मैं भी भीग चुका हूँ, अगर मैं भी तुरंत नहीं नहाया, मैंने तुरंत बात नहीं लिया तो मैं भी बीमार पड़ जाऊँगा। इस पर रेन कहता है, तब तुम दूसरे बाथरूम में जाओ। पायो कहता है, पायो रेन को अपनी तरफ खींचता है और कहता है, रेन ऐसे ही रहो, और पायो रेन के ऊपर पानी डालता है। पायो रेन से कहता है, रेन आई एम सॉरी, मेरी फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी, आई एम सॉरी मैं लेट आया, और आई एम सॉरी मेरी वजह से तुम बारिश में इतने घंटों तक भीगे, मेरी वजह से तुम्हें बारिश में खड़ा रहना पड़ा, आई एम सॉरी। पायो के इतने ज़्यादा सॉरी कहने के बाद रेन कहता है, मैंने तुम्हें माफ़ किया। और इतना कहने के बाद रेन पायो को किस करता है। और यहाँ पर इनका एक बाथ टब रोमांटिक सीन दिखाते हैं। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं रेन और पायु के बेडरूम का, जहाँ पायु रेन को किस कर रहा होता है। यहाँ पर इनका एक हॉट सीन दिखाते हैं जहाँ पायु रेन को किस कर रहा होता है। रेन कहता है, मैं रेन कहता है पायु से, मैं यहाँ इसलिए नहीं आया था, मैं तुम्हें ये बताने आया था कि टीचर ने मेरी तारीफ़ की है। पायु कहता है, क्या तुमने मुझसे अभी ये नहीं पूछा था कि क्या तुम मेरे साइड रह सकते हो कि नहीं, तो ये मेरा आंसर है। इतना कहने के बाद पायु रेन को किस करता है और कहता है, प्लीज़ मुझे मत रोको। और इतना कहकर पायु रेन को किस करने लगता है। पायु कहता है, अब मैं और ज़्यादा नहीं रुक सकता। और यहाँ पर रेन और पायु का एक लव सीन दिखाते हैं। मुझे पता है आपने तो देख ही लिया होगा, तो इसके बारे में आपको क्या बताना। फिर नेक्स्ट दिखाते हैं पायु कॉन्डम की पैकेट को निकालता है और रेन को दिखाता है। पायु कहता है, क्या तुम? रेन कहता है, बट मैंने आज तक ये कभी नहीं किया। पायु कहता है, मैं तुम्हें सिखा दूंगा। यहाँ पर रेन और पायु दोनों इंटीमेट होते हैं। पायु कहता है रेन से, रेन बिलोंग्स टू पायु, रेन अब से सिर्फ पायु का है, मुझे ये सुनना है। और रेन कहता है कि हाँ, रेन अब से सिर्फ पी पायु का है। और यहाँ पर इनका ये हॉट रोमांटिक लव सीन खत्म होता है। नेक्स्ट सीन दिखाते हैं जहाँ पर रेन सोया होता है पायु के कमरे में। पायु आता है और रेन को देख कहता है, तुम यहाँ पर आकर फिर से सो गए, पर तुमने तो तुम्हारे लिप्स कवर नहीं किए, तुम कितने ज़्यादा केयरलेस, तुम कितने लापरवाह हो। और इतना कहने के बाद पायु रेन को किस करने जाता है। फिर पायु रुक जाता है और कहता है कि मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। और वहाँ से पायु स्माइल देते हुए चला जाता है। और यहाँ पर इनका एक लव सीन ख़त्म होता है। और यहाँ पर एपिसोड 4 का part 2 भी खत्म होता है। Thank you so much for watching. अगर वीडियो पसंद आया हो तो please like, subscribe and comment, and thank you so much for your lovely comments. तो मिलते हैं एपिसोड 5 में और नए वीडियो में। Thank you so much for watching.